सब्सक्राइब करें सीटी न्यूज पलामू वबेल आइकॉन दबाकर पाएं परमंडल की ताजा खबरे सबसे पहले सबसे आगे जारखन के पलामू जिला आंतरगात हुसायनाबाद हैतानगर परखंड समेत गढवा आधी जगों के 400 मजदू लॉकडाउन के वज़ा से इन दिनों निपाल में फसे हुए है वह जिस सिमेंट पलांट में काम करते थे वह पलांट पूरी तरह से बंद हो गया है मजदूरों ने कहा कि वह सीजी सिमेंट सरदवा पालवार नेपाल में काम करते थे मजदूरों ने पैदल बिहार के रास्ते घर आने का परियास किया था मगर उन्हें बिहार बोटर से वापस भेज दिया गया लोगडाउन के वज़ा से पलांट का काम बंद हो गया है आसपास की दुकाने भी बंद हो गई है खाने पीने की काफी दिक्कत हो रही है मजदूर का भाई मितले सर्मा के अनुसार धारखंड के करीब चार सो मजदूर वहाँ फसे हुए है उन्होंने देश वर राजस की सरकार से पहल कर उन्हें निकालने का आगर किया है उन्होंने का कि कोरोना वाईरस से तो वह बच जाएंगे परंतु भूख उन्हें माल डालेगी लोग नेपाल में काम करने आये थे जो कि लोकडाउन के अंदर सर्देवा पलपा नेपाल में फसे हैं जो कि हम सभी मजदूर घर आना चाहते हैं हम लोग को घर बुलाने के लिए बेवस्ता किया जाए नहीं तो हम लोग दो चार पाज दिन के अंदर पैदल जाने के लिए तयार हो रहे हैं और मेरा जर्खन सरकार हेमन सुरेंजी से आग रहा है कि आप हम लोग को जितना जल्द हो सके बुलाने का काम करें